हेलो नीट एस्पिरेंट्स, तो यार एमसीसी का शेड्यूल तो आ चुका है, Official Website भी अपडेट कर गई है। अभी एक ये वाला नोटिस और आया हुआ है, जैसे दो तीन दिन पहले, मतलब जब ऑफिशियल अनाउंसमेंट हुई थी एमसीसी की, उससे पहले एक शेड्यूल वायरल हो रहा था जिसमें फिफ्टींथ ऑफ जुलाई से रजिस्ट्रेशन थे। सिमिलर तरीके से ये भी शेड्यूल कहीं से अभी WhatsApp ग्रुप पे आया हुआ है मेरे पास में, बट अभी Official Website पे अपडेटेड नहीं है। बट मैं मान के चलता हूं कि यही शेड्यूल फॉलो होगा, because जिसमें अपडेटेड डेट है वो 20 जुलाई से 28 जुलाई के बीच में ली गई है राउंड वन के काउंसलिंग की। लास्ट डेट ऑफ ज्वाइनिंग है जो सेंट्रलाइज्ड काउंसलिंग है वो फोर्थ ऑफ अगस्त है। ये जो शेड्यूल है इसकी डेट्स मैच कर रही हैं एमसीसी पर जो ऑफिशियल शेड्यूल अवेलेबल है। अगर अभी तक किसी ने शेड्यूल डाउनलोड नहीं किया है तो वेबसाइट से वो जाकर डाउनलोड कर सकता है। अभी जो बुलेटिन आने वाला है उसमें और भी अपडेटेड इंफॉर्मेशन, बहुत सारे नए रूल्स आएंगे। बट अभी आ, ये बात आती है स्टेट कोटे की कि सर स्टेट की काउंसलिंग कब से शुरू होगी। एक मैंने बुलेटिन बनाया हुआ था जिसमें बहुत सारे स्टेट्स की काउंसलिंग की मैंने बात की हुई थी, जैसे कि अभी यूपी, हरियाणा, राजस्थान, बिहार, इन सभी स्टेट्स में अभी कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है। बट एमसीसी ने अभी एक अल्टीमेटम स्टेट को दे दिया है कि भाई इस डेट के बीच में आपकी स्टेट काउंसलिंग हो जानी चाहिए। पहला जो इन्होंने जो स्टेट कोटे के लिए राउंड वन का जो डेट दिया हुआ है ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई से फोर्थ ऑफ अगस्त के बीच में, जो कि इनका एट्थ ऑफ अगस्त तक कंप्लीट हो रहा है, यह राउंड वन है स्टेट कोटे का। तो मैं यार उम्मीद करता हूं कि 25 जुलाई के अराउंड रजिस्ट्रेशन स्टेट में काफ़ी सारे जो स्टेट अभी पेंडिंग है, जैसे यूपी है, तो इनके भी ओपन हो जाएंगे। और यार यूपी डीजीएमई की भी मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि इस बार अपनी भाई काउंसलिंग जल्द से जल्द स्टार्ट करें, because जो ये शेड्यूल आया हुआ है ये मैच हो पाए। Because बहुत बार ऐसा हो जाता है कि फिर ऑल इंडिया की काउंसलिंग पोज होती है और स्टेट आगे पीछे चलता रहता है। जिगजैग सिस्टम में इनकी काउंसलिंग होती है, पहले एमबीबीएस का ऑल इंडिया का राउंड वन चलेगा, फिर थोड़ा सा स्टेट का पीछे रहता है, फिर राउंड टू चलेगा, फिर तब तक स्टेट के राउंड टू की इधर रजिस्ट्रेशन हो रहे होते हैं। इस तरीके से कंप्लीट शेड्यूल है। राउंड टू की अगर स्टेट कोटे की अगर मैं बात करूं, ये बहुत अच्छी चीज़ है, इस बार काउंसलिंग बहुत जल्द हो रही है और इसी वजह से आपकी क्लासेस भी जल्द स्टार्ट होंगी। जो राउंड टू की काउंसलिंग डेट्स हैं, राउंड टू की ऑल इंडिया कोटे की नाइन से सेवनटीन ऑफ अगस्त के बीच में है, जो कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ अगस्त तक, it's mean की कंप्लीट अगस्त में एक राउंड ये लोग कर रहे हैं, जो कि सेकंड राउंड है ऑल इंडिया कोटे का। बट अगर आप यही स्टेट में थोड़ा सा मूव करोगे तो इन्होंने फोर्टीन ऑफ अगस्त से ट्वेंटी एट्थ ऑफ अगस्त के बीच में राउंड टू कंडक्ट किया हुआ है। मतलब पंद्रह दिन में इधर राउंड टू, उसके बाद में लास्ट डेट ऑफ रिपोर्टिंग होती है ना, फिजिकल रिपोर्टिंग वगैरह, वो आप इन्होंने फोर्थ ऑफ सितंबर तक रखा हुआ राउंड टू का। अगर कंप्लीट आप देखोगे तो इन्होंने जो काउंसलिंग फिनिश कर दी है राउंड थर्ड की, वो ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर तक फिनिश कर दी है। और स्ट्रे वैकेंसी राउंड, अगर इसके बाद एक राउंड और होता है, अगर सीट्स वगैरह वैकेंट रह जाती हैं, जिसको हम फोर्थ राउंड बोलते हैं, वो है थर्टी ऑफ सितंबर। तो यार मैं उम्मीद करता हूं इन्होंने थर्टी ऑफ सितंबर तक लिखा हुआ है, है ना। और इन्होंने एक चीज़ और लिखी है, कमेंसमेंट ऑफ मतलब जो भी academic session UG courses start होंगे वो फर्स्ट सितंबर दे रखी है। तो बट ये थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि एक्सटेंड हो सकती है, इन्होंने फर्स्ट सितंबर दिया हुआ है क्योंकि भाई फर्स्ट सितंबर तक तो राउंड वन राउंड टू ही होंगे, मॉपअप राउंड तो ऑल इंडिया का भी रह जाएगा और स्टेट का भी रह जाएगा। तो यार वीडियो आज की यहीं तक, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव थी, आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी, किसी नया अपडेट डेटा रिसर्च के साथ में। एमबीबीएस काउंसलिंग के लिए अगर आपको नहीं समझ में आ रहा कौन सा कॉलेज मिलेगा कौन सा नहीं मिलेगा, तो आप हमारे ऑफिस Kanpur में विजिट कर सकते हैं। मैंने एड्रेस डिस्क्रिप्शन पर दे रखा है, टीम से बात कर सकते हैं कि आपकी प्रोफाइल के अकॉर्डिंग आपको कौन सा बेस्ट कॉलेज मिल सकता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी, किसी नया अपडेट डेटा रिसर्च के साथ में। Bye bye.